बिदाइक बना जाता है तो सबसे पहले नमस्कार आपकी चनल दालत निउस से मैं हूँ राजा भी अपाल और इस समय हमारे साथ रजनी स्रीवास्तर चुड़ी हुए है महला कॉंगरेस की जिलाद देक्ष है जिस तरीके से महगा औफेदान सवास जो आवाजन सामने आ रही है जो बता रहे हैं कि आप महगा औ पेदान सवासे कोंगरेस की तरफ से उम्मीदवार की रूप में दाविदारी पेस कर रही है तो आप इस सम्मझ में आपने कॉंग्रिस पार्टी के आला कमाना कमलाज जी और उपर बात किये किसे से? बिल्कुल हमारे आधर्णी कमलाज जी से भी हम लोग मिले हैं मैं तीन वार की जला पंचाइस सदस्य हूँ और जिस एरिया से आज हम लोग बैठे हुए हैं यह मैं यहां से भी जला पंचाइस सदस्य हूँ और हमारे छेत्र की जनता का बहुत समर्थान है मेरे लिए बहुत प्रेम है और सबसे बड़ी बात तो यह है कि मैं 35 साल से 40-45 साल से मैं कॉंग्रेस में काम कर रही हूँ और मैला कॉंग्रेस के आते मैं आज मैला कॉंग्रेस की अध्यक्ष हूँ और कॉंग्रेस पार्टी में अगर मेरी दावेदारी होती है तो निश्य ही हमारे छेतर के लोग भरपूर हमारी मदद करेंगे और हम कांग्रेस की सीट को निकाल के लाएंगे हमारे आधरनी डाक्टर गोबिन सिंग जी का हमारे लिए समर्थन है और उन्होंने हमेशा हमारी मदद किये और कांग्रेस में जो आज हम मैला हैं तीन बार हम जला पंचायत बनके आये हैं उन्होंने हमारी बहुत मदद किये हमें कांग्रेस में बढ़ाया है और महिलाओं के प्रती उनका हमेशा इसने और उन्होंने महिलाओं को हमेशा बढ़ाया आगे आज जो मैं बैठी हूँ उन्होंने हमारी बहुत मदद किया आज मैं जिस हिस्तिती में यहां तीन बार जला पंचायत हूँ आज सब जनता के बीच बैठी हूँ, उनी का असीरवात है तो इसमा राजनी सीरवात से जुड़ी हुए है आप तीन वार यहां से जला पंचा सदस भी रही है और आप एक वार विदान सवा का चुनाव भी यहां से लड़ चुकी है तो आपको यहां की भोगले की स्थिति अच्छे से आपको ग्यान होगा यहां की सबसे बड़े मुद्दे कौन से है यहां का सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी क्योंकि आदे लोग प्लान यहां गुजरात में करते हैं जो लोग पेंट का काम करते हैं आज की स्थिति करोना की है बहुत देनी दसा है कि हमारे उदर के लोग सारे जो काम करते थे सब गाउं में आ गए और गाउं में कोई भी रोजगार नहीं है आज घर घर में आदमी परिशान है रोजी रोटी के लिए मौताज है तो हम यह चाहेंगे कि हमारी सरकार बने और हमारे यहां यह लोग मदद भी करेंगे तो सबसे पहले हमारे जो युवा हमारे भाई है उनको रोजगार की मौया कराए जाए तो यदि आप कॉंगरेस की तरफ से उम्मीदवार होती है और बिधायक बन भी जाती है तो सबसे पहले आपका विकास का मुद्दा कौन सा रहेगा सबसे बड़ा विकास का मुद्दा रहेगा कि जो हमारे भाई पड़े लिखे हैं उनको रोजगार दिया जाए उनको नोकरिया दी जाए और सबसे बड़ी बात तो यह है कि उन भाईयों को जो हमारे यहां ब्यापम के माद्यम से भरती होती है उन पर रोक लगे क्योंकि हमारे छेतर का लड़का बहुत अश्ट फुष्ट है, किसान है, खुब काम करता है और फिजिकल में बहुत आगे है मगर थोड़ा सा क्या है कि यहां की वो इस्तिती पैसे के कान वो तूशान या कोचिंग नहीं कर पाता तो उस चीज में वो थोड़ा सा पीछे रह जाता है, तो हम यह सबसे ब्यापम के माद्यम से ना सीधी भरती की जाए और सबसे वड़ी अगर मैं मेरे को चांब, वो मिलता है समय, वो मुझे विधायक बना जाता है तो सबसे पहले हमारी एक प्रात्मिकता और रहेगी, कि जो हमारा यहां का बिरो जो पड़ा लिखा व्यक्ती जादा नहीं है उसको सासन के माद्यम से, उसको कोई भी छोटे-छोटे अपने जो चोटे-छोटे जो दोग है, छोटे-छोटे जो दुकाने हैं उनको कराई जाए अपने कई स्कीमे ऐसी हैं जिससे वो अपने घर में यहीं रहके काम करें, उनको कोई ना कोई ऐसा रोजगार का माध्यम मिले, जिससे वो अपना ठेला है, जिससे बहुत से लोग हमारे इधर एरिया के उजरात में पानी की टिक्की का वेपार करते हैं, तो उनको पैसा मिलके वो अपने सेहर में, युवा हैं इन लोगों को नौकरी का विसेश होगी है तो रोजगार की बात हो गई विकास की तरफ देखा जाए तो यहां जिसके इस परकार से गोहद में इस समय पानी की विक्राल समस्या बनी हुई है में यहां पर एक बहुत बड़ी वह है अगर मैं एमेले बनी और मुझे टिकेट दिया तो सबसे बड़ा मुद्धा है अमाई च्छेत्र में पानी का सबसे पहले लड़ाई मेरी पानी की है चाहे गाता हो चाहे गुदाबली हो में गाओं में चाहे आपका खेरोली के पास हो चाहे अजीता हो चाहे आपका मणैयन हो चाहे आपका इधर क्या नाम यह पढ़ता इधर अजीता के तरफ यह सब गाओं पानी यहां बिलकुल नही पानी की सबसे बड़ी समस्या है अगर मुझे बगवान चांस देता है और सरकार मुझे मेले के लिए तैयार करती है तो आप निश्चित मालना मेरा सबसे बड़ा पहला मुद्दा रहेगा पानी का कि यहां पेट किसानों के लिए टूवेल हेट पंप यह पानी की विवस्ता यहां की जाएं तो इस समय रजनी स्रीवास्ता आपका सीधा कहना है कि यदि कॉंग्रिस पार्टी मुझे उम्मीदवार की रूप में सुईकार करती है और मैं बिदायक बनती हूं सबसे पहले आमान छेत के लोगों के लिए जो पानी की सबसे बड़ी समस्या है उस समस्या से नईजात दिलाने का मेरा सबसे पहला का होगा तो आपकी जयनादला नीज के साथ विस्तार से हमने चर्चा की है तीन वार से जलापनचाश चदस रही है रजनी स्री वास्ता महला कॉंगरीस की जिलाद देक्ष है लगाता जूड़ी रही है महें विदान सबा के साथ और मेहगाव विधान सवा इसके लोग इस समय हमको देख रहा है इस चैनल से आप माध्यान से रजीन से कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉस में लिखिए और इस चैनल को सब्सक्राइब पीचे लाइक के लिए जुड़ी रही है अमस्कार